हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग आप सब बहुत ही अच्छे होंगे तो आज मैं बताने वाला हूं कि गुलाब की केर गर्मियों में कैसी की जाए क्योंकि इस अच्छ गर्मी बहुत ज्यादा पड़ रही है और गुलाब की पौदे जुलस जाते हैं फूल छोटे जाते हैं तो उसकी केर कैसे कर जिससे हमारा गुलाब हल्दी रहे अच्छे से फूल कि दे गर्मियों में देखिए मेरे गुलाब हल्दी है कुछ फूल दे रहे हैं और कुछ में दिक्कत आ रही है तो उनको सही करना है तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों माई की 14 तारीक है और भあー हो बहुत जादा गेर्मी को रही है हुद्वा बहुत चलिए गरम हो जिसके करर गुलाब में पत्तियार पीली हो रही है और उस्में फलावर जल जा रहा ऋयरे जह जल जा प्लावर के साइग छोटे हो गम तो यह सारी problem आ रही है सबसे बड़ी problem प्रोब्लम है डाय आपके अगर गुलाब है आपके आप जुरूर देखना उसमें देखिए कोई ना कोई डान काली हो जाती है अगर आप उसको कट नहीं करेंगे तो क्या होगा कि वो पूरा पौधा को खतम कर देता है तो आपको मैं बताऊंगा डाइवाइक को खतम कैसे क्या जाए इससे हमार प्लांट है और इसको मैंने पूर्ण किया था जिसके वज़ा से यह इतना हेल्दी है और आपको थोड़ी थोड़ी पूर्णिंग भी करते रहना है तो मैं सारे टिप्स बताने वाला हो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए अगर आपने भी चैनल सस्क्राइब नहीं लाइश भी देना पड़ेगा और अइसा नहीं के फ mellan कर दें यह जैसे पहले डाले तरह भी नहीं डालना है मैं आपको बतांगा कैसे फल्टी लाजर देना क्या करना है गुलाब में तो पहले आपको पानी देना है पानी गुलाब को सबसे जादा हो सकता हुए होती है गर्मी में क्योंकि इसको भरके पानी देना है मैं थोड़ा दिया क्योंकि मैं पानी सुभा दे चुका हूं और उसके बाद आपको पसंद रहता है इसलिए तो डेली आपको शावरिंग जरूर करना है किसे क्या होगा हमाई नएने कले लब नएने कलिया आएंगी और नएने पॉर्स खुलेंगे जिससे क्या होगा ग्रोथ अच्छी होने लेगे कि देखे मैं दिखा रहा हूं आपको उससे क्या होगे प्लावर निकले हैं जो इसलिए उन Hai क्या क्या करना है क्ट कर देना और देखिए मैं क्ट करने चतंः नहीं नए जय्यादा प्लावर आएंगे तो यह ज़्यादा देखना है अगर उनक्रото तरहले की जा में तो यह जहां करते हैं में आट rest जूर्ब कानी को सब्साइब कोदक उत्सuftमें पूश्क पीर ने जायकidas आदे ये इसके लिगे लेटोग शनी पूश्क्रमानय की तो वह य। आज यकिम्ला योटे को अध Forces इनको आपको धिर धी उनको काले काले उनको कट करते रहना है के जो और इस में बात करूं तो प्लतिलाजर जो आप देते थे वहीज़ टीलाजर दीजे जो यह एक लिटर दीटे थे तो उसका आधा लिटर दीजे अगर आधा लिटर दे रहे तो धाई सग्युएं मात्रा आपको फल्टी लाजर की कम कर देना ऐसा नहीं कि देना ही बंद कर दें फल्टी लाजर देना लेकिन कम देना है क्योंकि फल्टी लाजर क्या होता गरम करता है जिससे फलावर समारे आते हैं लेकिन ठंडी में क्या इनको गर्मी में ठंडी खाच चाहिए तो इसमें क् पता ने चलेगा तो वीडियो ज़रूर जल्दी ही आने वाली है कि गुलाब में ठंडी खात काउंसी डाले तो यही सब कुछ प्रावलम आती है गुलाब में और मैं इसकी धरी-धरी पूर्णिंग करता रहता हूं छोड़ी-धरी पूर्णिंग करते रहे हैं जिससे हमारे प इसको कट कर दिया था उस दिन तो इसी के साथ मैं कर रहा हूं वीडियो विर्ण तो अगर आपने भी वीडियो लाइक नहीं है तो जाए के लाइक करें निव तो स्क्राइब करें मिलते हैं इसी तरह के नव वीडियो में बबाइ